वेलकम टू माई चैनल यहां पर मैं एक राजस्थानी मैन और उसकी साथ जो उठे वह मैं ड्रॉ करी हूँ मैं यहां एक एस्टिमेट लगा के ड्रॉ करना स्टार्ट की हूँ सोलजर जैसे एक पिच्चर के बिल्कुल सेंटर से स्टार्ट होता है तो मैंने वहीं से ड्रॉ करना सुरू किया है उसकी पग मैं ड्रॉ कर रही हूँ इस तरह से पग के बिल्कुल पास से उसकी आईज स्टार्ट होती है इस तरह से मैंने उसके फेस को ड्रॉ किया कि यह फिंगर है उसके आई शर्ट की बाजू इस तरह से और यह उंठ का मुई स्टार्ट होता है जस्ट उसके पक के साथ तो मैंने वैसे ही स्टार्ट किया है इस तरह से मैं ड्रॉ की हूं और अब कलर करी में ब्राउन, डार्क ब्राउन है और वाइट के साथ मिक्स करके मैं कैमल का कलर कर दे हूँ यहां थोड़ा डार्क है इसलिए मैंने ब्लैक कलर थोड़ा मिक्स किया है यहां पर कलर थोड़ा डार्क है तो मैंने वहां डार्क किया है और जहां पर लाइट है वहां में वाइट ज्यादा मिक्स करके मैंने लाइट करके फिर कलर किया हूँ यहां मैं ब्लैक और ब्राउन के साथ मिक्स करके कलर कर रही हूँ यह रेट कलर की पग है फेस को मैंने ब्राउन कलर किया ब्राउन में थोड़ा सा वाइट मिक्स करके मैंने फेस को कम्प्लीट कलर की हूँ थोड़ा से मैंने रेड भी मिक्स किया है इसमें आई यह नोज है जो साइड में मैं थोड़ा डार्क की हूँ यह नोज के पास जो यह क्रेखा लाइन है वह मैं डार्क कलर से कर रही हूँ और यह ब्लैक कलर से उसकी मूझ तियार कर रही हूँ इस तरीके से मैंने इसके लिप्स को कलर की हूँ और इस सेंटर में एक ब्राउन कलर की हूँ और अब मैं इसकी टित का एक शेप दे रही हूँ इस तरीके से ब्राउन कलर से लाइट ब्राउन कलर से आइस में आइब्रो में मैंने ब्लैक कलर यूज किया है यह इसके हाथ है फिंगर से जो ओंट के साथ दोरी पकड़ी हुई है सामने फिंगर्स को मैंने थोड़ा डार किया है और उसके बाद मैं थोड़ा सा लाइट कलर की हूँ यहां मैं कैमल की फेस को इस तरीके से कलर करी हूँ जहां जहां ब्लैक है यहां मैंने ब्लैक जहां मैंने लाइट जहां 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 भी हॉँए कलर किया और उसके उपर मैं यलो से कलर कर दीए हूँ कैमल की आई इस जो बीच में मैंने ब्लैक किया है और साइड में मैं ब्राउन कलर किया हूँ कि इसको भी मैं डार्क ब्राउन से इस तरह से कलर कर रही हूँ अब मैं इसके बैक्ग्राउंड को स्काई कलर से कलर कर रही हूँ अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जिरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और चैनल को वीडियो को मेरा पूरा देखिए मैं फेस को इस तरह से लाइट लाइट कलर में कलर की हूँ यह रसी बंधी हुई एक गूल चोट चोटी बीट्स के साथ में बीच में छोटी वाइट वाइट बीट्स पड़े हुए हैं और उसके किनारे मैंने हलके हलके ब्लैक कलर की हूँ यह भी रसी बंधी हुई बंधी हुई ये एक डोरी कैमिल के साथ बंदी हुई है जो इस मैंन के हाथ में पकड़ी हुई है यहां मैं शेट को कालर रंग कर यूं वाइट कलर से कहीं कहीं मैंने वाइट के साथ थोड़ा ब्लैक पिक्स करके और इस तरह से शेट को कलर की हूँ अशेट में जो बल पड़े हुए वो मैं ग्रिय कलर से हाइलेट कर रही हूँ यह पग को मैं इस तरह से कलर कर रही हूँ ब्लैक को थोड़ा सा रेड मिक्स करके ब्लैक को मैंने डार्क किया है और फिर उसके पग को इस तरह से कलर कर रही हूँ या इसके पास हलकी हलकी जो लाइने है वो मैं दे रही हूँ यहां पर हलकी ब्राउन कलर के साथ मैंने थोड़ा ब्लैक मिक्स करके फिर मैंने हलकी हलकी लाइने खीजी हूँ झाल झाल इस ब्लैक कलर में लगारी हूं इस में ब्लैक और सेंटर में मैंने ब्लैक और ब्राउन के साथ किया है कलर अब इसकी बेट से दाड़ी है जो मैं वाइट से कर रही हूं थैंक यू पुर वाचिंग